नमस्कार प्यारे बच्चों, lakshman classes में आपका स्वागत है। और आज हम पढ़ने वाले हैं gk masti. जी हाँ, आज हम पढ़ने वाले हैं gkmasti. तो इस चैनल पे आपको current affairs भी कराया जाएगा। तो प्यारे बच्चों, अगर आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे 10th class का पूरा कोर्स कराया जाएगा और प्लस Gk भी, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो पहला क्वेश्चन है, वह कौन सा जीव है जिसके दांत नहीं होते? तो वह कछुआ है जिसके दांत नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा जीवधारी है जो बिना पैर के काफ़ी तेज़ दौड़ता है? बताइए, बहुत बच्चे वाले क्वेश्चन है, बताइए ऐसा कौन सा जीवधारी है जो बिना पैर के बहुत तेज़ दौड़ता है? तो वह है सर्प या सांप। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा जंतु है जिसकी आंखें हमेशा खुली रहती हैं? बताइए, वह कौन सा जंतु है जिसकी आंखें हमेशा खुली रहती हैं? नहीं पता? तो वह है मछली, जिसकी आंखें हमेशा खुली रहती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा जंतु है जिसके पीठ के ऊपर आंखें होती हैं? वह कौन सा जंतु है जिसके पीठ के ऊपर आंखें होती हैं? बताइए। नहीं पता? उसका उत्तर है तिलचिट्टा। तिलचिट्टा एक ऐसा जंतु होता है जिसके पीठ के ऊपर आंखें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सी मछली है जिसके अंग से बिजली प्रवाहित होती है? ये तो साइंस का क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। वह कौन सी मछली है जिसके अंग से बिजली प्रवाहित होती है? नहीं पता? बताइए। वह कौन सी मछली है जिसके अंग से बिजली प्रवाहित होती है? तो वह है टारपीडो। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सी चीज़ है जिसे हम बिना छुए रोक सकते हैं? ये तो बड़ी सामान्य सी बात है। बताइए वह कौन सी चीज़ है जिसे हम बिना छुए भी रोक सकते हैं? वह है सांस, जिसको हम छुए बिना भी रोक सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वृक्ष में लकड़ी नहीं होती? तो केले के वृक्ष में लकड़ी नहीं होती है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आपको पर डे मिलते रहेंगे और सुबह सुबह ये वीडियो पर डे आएगा आपके पास। कौन से पक्षी रात में नहीं दिखता है, नहीं देखता है? कौन सा पक्षी है जो रात में नहीं देखता है? तो मुर्गा या कबूतर जो हैं ये रात में नहीं देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, पानी ना पीने वाला जंतु कौन सा है? तो घुन है जो पानी पिए बिना भी रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जंतु का खून सफ़ेद होता है? तो तिल चिट्टे का खून सफ़ेद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह कौन पक्षी है जो ज़मीन पर नहीं बैठता है? बताइए, वह कौन पक्षी है ज़मीन पर नहीं बैठता है? तो चमगादड़ कभी ज़मीन पर नहीं बैठता है। ताजमहल किसने बनवाया था? ये तो सबको पता होगा, शाहजहाँ ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछने लायक अच्छा है, इसका जवाब देना आप लोग। लोकसभा में एक दिन ना जाने वाले प्रधानमंत्री कौन है? एक प्रधानमंत्री ऐसे थे लोकसभा में एक भी दिन नहीं गए थे और उन्होंने इस्तीफा दे दिया था। बताइए, अच्छा क्वेश्चन है। इसका उत्तर है चौधरी चरण सिंह। छः इंच के बंदर किस देश में मिलते हैं या पाए जाते हैं? तो वह अमेरिका। अमेरिका में छः इंच के बंदर पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया में सबसे पहले सुबह और शाम कहाँ होती है? विश्व में सबसे पहले सुबह या शाम कहाँ होती है? तो है न्यूजीलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? देखो ये तो हमारे धर्म की बात है, ये तो पता होनी चाहिए हर किसी को, है ना। विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? पता है सभी को? वो है महाभारत। विश्व की सबसे बड़ी दीवार कौन सी है? ये तो सबको पता होगा, चीन की दीवार, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, छिपकली दीवार पर चढ़ते समय क्यों नहीं गिरती है? तो मैं आपको बता दूं, जो छिपकली होती है इसके जो पैर होते हैं वो बहुत गद्देदार होते हैं। कैसे होते हैं? गद्देदार होते हैं, ठीक है। और जब वो चढ़ती है छिपकली तो दीवार को कस के पकड़ लेती है अपने पैरों से, गद्देदार पैरों से, जिसको, जिससे उस पर जो बल आरोपित होता है वो शून्य होता है, ठीक है, जिसके कारण वो नहीं गिरती है। तो इसका उत्तर देख लो, छिपकली दीवार पर चढ़ते समय अपने गद्देदार पैरों को दीवार पर दबाकर शून्य बल आरोपित करती है। इस कारण दीवार से उसके पैर की पकड़ मजबूत हो जाती है और वह नहीं गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा पक्षी है जो सोते हुए जंतुओं का खून चूसता है? बताओ, एक पक्षी ऐसा भी है जो खोते हुए, जो एक ऐसा भी पक्षी है जो सोते हुए जंतुओं का खून चूसता है। तो अमेरिका में पाया जाने वाला चमगादड़ है ये, ठीक है।
तो बीसवां क्वेश्चन है, वह कौन सा फूल है जिस पर भंवरा नहीं बैठता? तो वह चंपा का फूल है जिस पर भंवरा नहीं बैठता है। तो प्यारे दस प्यारे दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, प्लीज़ शेयर कीजिए और इसको सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि आपको Gk के पर डे यहाँ पर current of affair के सवाल मिलेंगे। अभी तो जनरल करा रहा हूँ, current of affair के आपको कराऊंगा। होमवर्क में आपके लिए दो क्वेश्चन दे रहा हूँ मैं, इसके उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर देना, मुझे बहुत ही अच्छा लगेगा कि आप आंसर देंगे, तो प्लीज़ आंसर दीजिएगा। आंसर नहीं पता हो तो भी लिख देना कि सर हमें आंसर नहीं पता है, ठीक है, हम आपको कल की वीडियो में बता देंगे। वह कौन सा पौधा है जो आदमी की शक्ल से मिलता है, उसे उखाड़ने पर उसमें बच्चे सी और रोने की आवाज़ आती है? तो इसका उत्तर आप बताओगे कमेंट बॉक्स में। नहीं पता हो तो प्लीज़ लिख देना कि सर हमें नहीं पता, आप बता दीजिए, तो हम आपको कल ज़रूर बता देंगे, ठीक है। अगर आप कमेंट बॉक्स में कोई नहीं लिखोगे कि हम अगर, तो हमें तो ये पता लगेगा ना, सब लोगों को पता होगा, तो हम कल नहीं बताएंगे। अगर आपको पता नहीं हो तो ज़रूर बता देंगे, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख देना इसका, ठीक है, रिप्लाई। वह कौन सी मछली है जो बच्चा पैदा करती है तथा दूध पिलाती है? अच्छा क्वेश्चन है ना, तो इसका आप रिप्लाई देना, कहीं से भी ढूंढ के देना, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और शाम को वीडियो यहाँ पे अपलोड किया जाता है पर डे 10th class की साइंस का, तो 10th class की साइंस का पूरा यहाँ कोर्स कराया जा रहा है अपने चैनल पे, और सुबह को यहाँ पे Gk कराई जाएगी और current of affairs भी यहाँ पे कराई जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी लोगों को शेयर कीजिए। Thank you.